एक्टर मनुज बाचपी स्टारर बंदा का ट्रेलर मंडे को शेयर किया गया अपने यूट्यूब चैनल पर ले जाते हुए जी फाइब ने दो मिनत से जादा का लंबा ट्रेलर शेयर किया वीडियो में मनुज बाचपी एक वकील का रोल ने भार हैं जो एक शक्तिशाली तांत्रिक के खिलाफ लडने के लिए निकलते हैं वो एक नाबालिक को न्याय दिलाना चाहते हैं जिस पर तांत्रिक ने हमला किया था ट्रेलर में मनुज कहते हैं कि लडाई लंबी चलेगी फिल्म एमोशन्स के साथ साथ एक्शन से भी भरपूर है ट्रेलर लॉंच के दौरान मीडिया ने फिल्म की टीम से सवाल किये एक्टर मनुज बाजपई से पूछा गया कि इस फिल्म में आपको किस चीज़ इंस्पायर किया और आपको क्या लगता है फिल्म ओडियंस को कैसी लगी जिसका रिप्लाई करते हुए अक्टर ने कहा यहाँ है अजब लॉड़ किस टूरा इच ऐगने सिर्ट बेस वेस सूरी अ मिनोज जब मेटी शुबर्न बाइपंगे करो फिल्म मेंस आपको इसूरी को इसुछ टूरी इसूरी को बाहाँ बाहचे है अट बेस्वाट टो बाहाँ व्नुब बाहाँ बाहाँ असका अध्ष but somewhere I realized that we cannot go wrong with this story and we'll make sure that we write a great film because it's not only a great dramatic piece that we can write but also somewhere being a daughter's father it kind of compelled me to be part of it but cinema can create so much of awareness about ourselves about the society that we live in that we will understand as to how we should live and for whom we should live and what should be the intention and the meaning of our life Banda is that film Banda is a film which not only tells you about the journey of a very ordinary man, a lawyer but it also tells you about a girl 16 year old girl who always stood her ground never let her spine disappear film के title Banda की पीच्छे की कहनी शेयर करते हुए आक्चा ने कहा कभी भी किसी समय भी हम यह नहीं सोचते कि यह यह टाइटल रख देते हैं यह फिल्म से कह है चाहिए उसका वास्ता है चाहिए बड़ा अट्रेक्टिव लग रहा है हम लोग हमेशा एक दूसरे पर सवाल करते रहते हैं एक दूसरे को question करते रहते हैं कि जो सुझाव आते हैं वो आसानी से जल्दी पास होते नहीं है जब बहुत सारे जिमदार और लोग और क्रियेटिव लोग एक साथ जुड़ते हैं तो हर सुझाव का स्वागत होता है लेकिन उस सुझाव पर कई नजरिये से उस पर बातचित की जाती है बंदर स्ट्रीमिंग प्लाटफॉर्म जी फाइफ पर डायरेक्ट्टू डिजिटल प्रीमियर के लिए तैयार है अपूरु सिंग कारकी के डिरेक्शन में बनी और दीपक किंग रानी की लिखी ये फिल्म विनोद भानुशाली की भानुशाली स्टूडियोज लिमिटेड जी स्टूडियोज और सुपर एस वर्मा ने प्रेडियूस की है फिल्म जी फाइफ और ट्वेनी त्री में को रिलीज होगी मनुच को लास्ट शर्मिला टैगोर के साथ डिजनी हॉट स्टार की फिल्म बुलमुहर में देखा गया था वो सुपर हिट वेब सीरीज दे फैम